के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाएँगे। बिल्कुल हमारा फॉर्मेट उसी ctet exam को देखते हुए बनाया गया है। अगर आपका ctet exam के लिए प्रिपरेशन पूर्ण रूप से तैयार हो चुकी है तो आप इन प्रश्नों के उत्तर देने में पूर्ण रूप से निपुण होंगे। अगर आप इन प्रश्नों के उत्तर देते हैं तो हम कह सकते हैं कि आपके 120 मार्क्स कहीं नहीं गए। तो सीरीज को बीच में मत छोड़िएगा, स्टार्ट करते हैं, चलेंगे पहले प्रश्न पर। अगर आप सीरीज अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने ला रहे हैं। पहला प्रश्न है, भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? तो उचित नहीं है बताना यहाँ। फर्स्ट है, भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर टू है, भाषा अर्जन को सहज बनाने के लिए समृद्ध है। ऑप्शन नंबर थर्ड है, भाषा अर्जन स्वाभाविक होती है। और हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ है, तीनों ही सही है। तो भाषा अर्जन क्या होता है, आप अपना आंसर बता सकते हैं। जो भाषा अर्जन होती है हमारी, भाषा अर्जन एक ऐसा माध्यम है कि हम जो भाषा के वर्ड होते हैं वो उस तरह से अर्जन में होता है, उन्हें समावेश करना अपने अंदर, अपनी भाषा के अंदर। तो अर्जन होता है कि हम उसे सहज रूप से कितने सहज बना सकते हैं भाषा को, जिसमें हम पूरी तरह से निपुण हो सके। तो कह सकते हैं भाषा अर्जन के जो नियम होते हैं वह सिखाए नहीं जाते हैं, हम उसे खुद से ही सीखते हैं। जो हमें आसान लगता है उसे हम अपनी भाषा में इंक्लूड करते रहते हैं, उन्हें अपनी भाषा में जोड़ते रहते हैं, उसे ही अर्जन कहते हैं। ऑप्शन नंबर वन यहाँ जो होगा राइट होगा, जो उचित नहीं है इस कथन के लिए। ऑप्शन नंबर टू पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, कौन सा कथन शिक्षण की प्रकृति को दर्शाता है? तो बताना है कि प्रकृति कैसी होती है शिक्षण की। फर्स्ट है यह एक कला है, फिर यह एक विज्ञान है, फिर यह एक कला और विज्ञान दोनों है, और फोर्थ है ना तो यह कला है ना तो यह विज्ञान है। तो आप अब इसका आंसर बता सकते हैं। काफी सरल क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। जो हम कह सकते हैं शिक्षण है, शिक्षण एक कला है, बच्चे को किस तरह से पढ़ाया जाए, बच्चों को कैसे सिखाया जाए, तो कह सकते हैं कला है। और विज्ञान कह सकते हैं कि बच्चों के साथ किस किस विधि का प्रयोग किया जाए, तो ये एक कला और विज्ञान दोनों का समावेश है। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ सही रहेगा हमारा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषाई क्षमता के आकलन के लिए सबसे अधिक कारगर क्या है? फर्स्ट है पोर्टफोलियो, फिर है जांच सूची, फिर है रेटिंग स्केल और फोर्थ है लिखित परीक्षा। तो बताइए भाषाई क्षमता का आकलन करने के लिए सबसे अधिक कारगर क्या है? जैसा कि हमें पता है कि पोर्टफोलियो ही इसका राइट आंसर होगा। पोर्टफोलियो में क्या करते हैं, बच्चे की सारी जो गतिविधियां होती है, क्रियाकलाप होते हैं, उसका समावेश होता है। उसने कैसे कार्य किया, किस तरह से उसका ग्राफ बढ़ रहा है, किस तरह से उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, वह सब पोर्टफोलियो में होता है। यह पूरे प्रतिवर्ष उसकी सूची बनाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ सही रहेगा हमारा पोर्टफोलियो। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, कौन सी विधि कक्षा पाँच के छात्रों के लिए प्रत्येक शिक्षक द्वारा प्रयोग करनी चाहिए? तो फर्स्ट है विश्लेषण संश्लेषण, फिर है विश्ले-, फिर है संश्लेषण, फिर विश्लेषण, फिर थर्ड है केवल विश्लेषण और फोर्थ है केवल संश्लेषण। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर पर चलेंगे। इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर वन, विश्लेषणात्मक फिर संश्लेषणात्मक। तो आपने सुना होगा कई बार ये नियम कई बार लगता है, ज्ञान के बाद हम आखिरी में ये एक नियम होता है जिसमें चार हमारे सिक्स स्टेप होते हैं तो और लास्ट वाला स्टेप क्या होता है हमारा? विश्लेषणात्मक और उसके बाद संश्लेषणात्मक। ठीक है, जैसे प्रकाश संश्लेषणात्मक की क्रिया होती है, वो सारा प्रकाश क्या करता है? अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो विश्लेषणात्मक होता है पदों को तोड़ना और संश्लेषण में होता है उन्हें इकट्ठा करना। तो इस तरह से हम कार्य करते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन ये हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक शिक्षा पद्धति में कौन सा परिवर्तन देखा जा रहा है? फर्स्ट है शिक्षा शिक्षार्थी केंद्रित होती जा रही है। फिर है परीक्षार्थी केंद्रित होती जा रही है। थर्ड है केवल समूह केंद्रित होती जा रही है। फिर है कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? काफी आसान क्वेश्चन है और यह बेस है आज की आधुनिक शिक्षा पद्धति का। तो राइट आंसर पे चलेंगे। इसका राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर वन, जो आज की शिक्षा है वह बाल केंद्रित है, यानी कि शिक्षार्थी केंद्रित होती जा रही है। पहले जो शिक्षा थी वह शिक्षक उसमें केंद्र बिंदु था, किंतु अब शिक्षार्थी केंद्रित होती जा रही है। ऑप्शन नंबर वन हमारा यहाँ सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों को किस प्रकार की कविता पसंद है? फर्स्ट है जिसमें मूल्य हो, जिसमें ऑप्शन नंबर टू है जिसमें गेयता हो, यानी कि जो पद हो एक, एक ऐसे हों कि बच्चे गा सकें, उसे ज्ञान में जुड़े हों, यानी पोएम की फॉर्म में हो। थर्ड है जिसमें नवीन शब्द हो और फोर्थ है जिसमें तुकबंदी हो। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर इसका रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर टू, जिसमें गेयता हो, यानी पद एक ऐसी फॉर्म में हो जिसे बच्चे सरलता से याद कर सकें या सुन सके, जैसे पोएम की फॉर्म में होता है। तो इस तरह की कविता पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सही मिलान करना है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको इसका आंसर हमारे राइट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में देना है कि दर्शन शास्त्र किससे जुड़ा हुआ है, मनोविज्ञान किससे जुड़ा हुआ है और समाजशास्त्र किससे जुड़ा हुआ है। तो एक महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये एक फर्स्ट स्टेप है, तो आपका इसका आंसर हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर देना है अगर आपको पता है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा पाँच के विद्यार्थी सड़क को सरल बोलता है। ठीक है, जो विद्यार्थी है उसका जो बोलने का तरीका है वह सड़क को सड़क बोलता है। इसको संभावित कारण क्या होगा हमें बताना है। फर्स्ट है लापरवाही का होना, टू है उसकी मातृभाषा का प्रभाव, थर्ड है हिंदी ना आना और फोर्थ है सुनने में समस्या। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इसका जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर टू, उसकी मातृभाषा का प्रभाव, यानी कि उसकी जो मातृभाषा है जहाँ से उसका जो लिहाजा है बोलने का, वहाँ पर इसी तरह से बोलते हैं सब, तो उसकी भाषा में डै जो शब्द है वह रे की तरह बोला जाता है। ऐसी कई भाषा आपने देखा होगा कि जैसे कि हम पूरब की साइड चल जाएं तो वहाँ पर कुछ भाषा का जो बोलने का चलन है वह कुछ अलग है, यहाँ की हिंदी भाषा है और पश्चिमी भाषा है वह कुछ अलग है। तो इसका जो राइट आंसर होगा उसकी मातृभाषा का प्रभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा की कक्षाओं में लोकतांत्रिकता बनाए रखने के लिए क्या जरूरी है? फर्स्ट है स्वतंत्र और मौलिक अभिव्यक्ति के अवसर देना। फिर है राष्ट्र, ऑप्शन नंबर टू है हमारा राज्य भाषा को अनिवार्य पढ़ाना। थर्ड है बच्चों को हर समय बोलने के लिए कहना। फोर्थ है लोकतंत्र पर निबंध लिखवाना और पढ़वाना। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा इसका? राइट आंसर पे चलेंगे तो ये हमारा जो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वह होगा ऑप्शन नंबर वन, स्वतंत्रता और मौलिक अभिव्यक्ति के आंसर देना, मतलब अवसर देना कि बच्चों को जितने अवसर दिए जाएं ताकि बच्चा खुद से सीख सके और खुद से वह निपुण हो सके और उसे स्वतंत्र रूप से ऐसे कार्य दिए जाएं कि बच्चा खुशी खुशी उन कार्यों को कर सके। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर वन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। निम्न में से कौन सा गलत विकल्प है उसे चुनना है, गलत विकल्प को यहाँ चयन करना है। फर्स्ट है शिक्षण की समृद्धि स्तर, फिर है शिक्षण का बोध स्तर, थर्ड है शिक्षण का चिंतनशील स्तर और फोर्थ है शिक्षण का पेडागोजी स्तर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा, क्या हो सकता है इसका राइट आंसर? राइट आंसर की बात करते हैं, जो इसमें गलत है वह होगा हमारा शिक्षण का पेडागोजी स्तर, जो कि यहाँ गलत है। बाकी जो तीन है हमारे, शिक्षण का समृद्धि स्तर और शिक्षण का बोध स्तर, शिक्षण का चिंतन स्तर, तो ये तीनों स्तर हैं जो सही हैं। शिक्षण का पेडागोजी स्तर नहीं होता, तो यहाँ ऑप्शन नंबर फोर्थ गलत होगा। तो इस प्रकार ये सीरीज यहाँ समाप्त होती है। छोटी सीरीज थी ये देखने के लिए कि हम किस तरह से क्वेश्चनों को आकलन करते हैं। तो ये सीरीज यहाँ समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।